तो क्या नेहा ने sachin manisha को बुलाया था? तो sachin manisha क्यों नहीं गए थे या नहीं ही बुलाया था? जो भी है बातें क्लियर होने वाली है। तो welcome back to my another video में पल्लवी पल्लवी के वॉइस में आप लोग का स्वागत है। अगर हमारे चैनल पे आप न्यू हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा। तो सचिन और मनीषा का किसने किसने अम्बाला वाला ब्लॉग देखा था जिसमें सचिन ने ये बोला बोला था कि आप लोग को सरप्राइज़ मिलने वाला था। किसने किसने देखा था और सुना था वो ब्लॉग में ज़रूर कमेंट बताइएगा। और काफ़ी ऑडियंस खुश भी था कि भाई चलो सचिन जाने वाले हैं नेहा के engagement में। अब उसके बाद भी जब सचिन अपने घर को निकले तो बहुत लोग को क्या, मुझे भी ऐसा लग रहा था कि देखो सचिन ने वहाँ का अभी तक इसलिए ब्लॉग नहीं डाला जब तक neha ashish tiwari अपना ब्लॉग नहीं डालेंगे, क्योंकि यूट्यूबरों का यूट्यूब जो जिसका चैनल रहता है अगर उसके घर पहले फंक्शन रहता है तो नियम यही रहता है कि पहले वो ब्लॉग डाल देगा उसके बाद ही कोई ब्लॉग डालेगा। क्योंकि ये बातें इन्हीं लोगों ने खुद बताई थी कि हम लोग में ऐसा रहता है जिसके घर पार्टी फंक्शन रहेगा पहले वो ब्लॉग डालता है उसके बाद ही कोई डाल सकता है। तो मैंने सोचा क्या हो सकता है पहले वो डाल ले फिर इसके बाद ये sachin manisha अपना ब्लॉग डालेंगे। लेकिन उसके पहले ही यहाँ नेहा का और उनके होने वाले हस्बैंड का पिक वायरल हो जाता है, जो कि नेहा ने अपने चैनल पे नहीं डाला था, किसी अदर चैनल पे वो पिक वायरल होता है। उसके बाद नेहा ने फैसला किया कि चलो हम भी अपना जो है नेहा का तिलक का, क्योंकि नेहा का भी वहाँ तिलक गोद भराई जैसा रस्म था, तो नेहा ने भी अपना गोद भराई का रस्म का वीडियो डाला जिसमें नेहा के रिलेटिव ही नज़र आ रहे थे। फिर भी ऐसा लग रहा था कि sachin manisha पक्का होंगे ही, गए ही होंगे, क्योंकि उसमें ऑडियंस को कम दिखाया गया था, नेहा का ही ज़्यादातर करके उसमें सारे वीडियोस पिक्चर दिख रहे थे। और जो जहाँ रहता है जयमाल जैसा बना रहता है स्टेज जैसा, वहाँ पे नेहा बैठी थी, उसका रीति रिवाज के अनुसार सारी चीज़ें वहाँ पे हुई। लेकिन यहाँ पे जब सचिन अपने घर आते हैं वो बहुत ज़्यादा फूट फूट के रोने लगते हैं। वो रोना सच में देख के, सचिन का रोना देख के ना मैं पहली बार मुझे इतना बुरा फील आया सचिन के लिए कि मतलब वो उनको सबसे, सचिन को सबसे कितना लगाव है। मुझे ऐसा लगता है ना सचिन का वो नेचर है, उसको सबसे लगाव रहता है, भले उस उससे बाद में किसी को लगाव रहे या ना रहे। लेकिन यहाँ पे नेहा जी ने बुलाया था कि नहीं बुलाया था, अभी भी सस्पेंस बना हुआ है। तो सचिन रो रहे थे तो सबने नोटिस किया, सबको आ गया कि सच, नेहा ने सचिन को नहीं बुलाया था।
इसके पीछे भी देखिए एक कारण है कि नेहा ने सचिन को क्यों नहीं बुलाया या कोई भी यूट्यूबरों को क्यों नहीं बुलाया। देखो पिछले कुछ समय से जहाँ जहाँ पार्टी फंक्शन हो रहा था, किसी के घर भी कोई जा रहा था, अभी समझ लो इनके घर था।
पूजा और रुद्रा के घर जब पार्टी था तो उसमें अंकुश सक्सेना और विजय रिया का कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गया था। किसी न किसी पार्टी फंक्शन में कुछ ना कुछ होता ही है। और सरिता जेठू का जब पार्टी था तो उसमें कितना बड़ा कंट्रोवर्सी हुआ, जिस कंट्रोवर्सी के वजह से मुझे ऐसा लग रहा है वो कंट्रोवर्सी सबसे बड़ा कंट्रोवर्सी माना जाएगा। चलो और सबके घर कंट्रोवर्सी होता था, झगड़ा लड़ाई वो आपस में समझ लेते थे, सुलझ लेते थे, लेकिन जब सरिता के घर कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुआ, वहाँ झगड़ा किस बात पे हुआ, क्या लड़ाई हुआ उन लोग का, उस चीज़ को इतना बड़ा बनाया गया जिसके वजह से उंगली भी बहुत उठा, सबके ऊपर उठा और बदनाम करने की कोशिश भी किया गया, जो कि देखो सच सच की ही जीत होती है, तो सचिन इसमें सही साबित हुए। लेकिन यहाँ उस चीज़ की वजह से कहीं ना कहीं neha ashish tiwari के इस engagement में कोई भी यूट्यूबर नज़र नहीं आया। तो क्या neha ashish tiwari ने किसी को नहीं बुलाया था? तो मुझे हंड्रेड परसेंट लग रहा है कि neha ashish tiwari ने नहीं बुलाया था। अब इसके पीछे भी एक कारण है, क्योंकि वो थक चुकी थी ये पार्टी फंक्शन देख देख के कि बुलाने के बाद होता क्या है, बेइज्जती, हमारे साथ उन्होंने ये किया, हमारे साथ वो किया, हमारे साथ गलत व्यवहार किया, यही सब तो होता है। अभी उनके घर जब उनकी भाभी का भी गोद भराई था तो उसमें भी किसी को नहीं बुलाया था, यहाँ तक नेहा का बर्थडे था उसमें भी किसी को नेहा ने नहीं बुलाया था। वो अपने जगह देखो नेहा हंड्रेड परसेंट सही है, क्योंकि देखो नेहा को जो है ना कंट्रोवर्सी नहीं चाहिए, सबका चैनल भले कंट्रोवर्सी पे चले, लेकिन नेहा का ऐसा चैनल है, मुझे ऐसा लगता है, पर्सनल बता रही हूँ कि नेहा का चैनल कंट्रोवर्सी पे नहीं चलता। नेहा अपना सिंपल सा भी ब्लॉग डालती है और सिंपल सा टाइटल रहता है, फिर भी नेहा का व्यू सारे यूट्यूबरों से अच्छा खासा व्यू आता है। क्या दिखाती है नेहा अपने घर का, चलो ये ठीक है, लेकिन यहाँ भी मुझे सच में सचिन को नेहा को बुलाना चाहिए था, भले किसी को नहीं, क्योंकि सचिन ना सच में दिल से रिश्ता निभाते हैं और नेहा को और तासी को बहुत ज़्यादा मानते थे। नेहा मामा मामा तासी करती थी, कितना अच्छा ब्लॉग देखने को मिलता था। और मनीषा का भी फेस बहुत सुजा सुजा दिख रहा था, मनीषा भी रोई थी, क्योंकि मनीषा का ये नेचर है, मनीषा अपना कुछ दर्द तकलीफ ऑन कैमरा नहीं दिखाती, चाहे उसके साथ कुछ भी हो जाए। सब वो मैं बोलती हूँ मनीषा सीधी सादी, तो बहुत लोग बोलते हैं नहीं मनीषा सीधी सादी नहीं है, मनीषा को आप नहीं जानते, लेकिन मनीषा सीधी सादी है। तो मनीषा अगर पति रो रहा है तो कोई भी औरत उसकी रोएगी। और सब सबको देखो पता है कि सचिन क्यों रो रहे थे, क्योंकि वो engagement पे नहीं गए थे। और कहीं ना कहीं सचिन को ये बहुत उम्मीद रहा होगा, पहले सचिन सपना देखे होंगे कि नेहा दीदी की शादी होगी, नाचेंगे गाएंगे इंजॉय करेंगे, उनके लिए कुछ स्पेशल करेंगे, क्योंकि नेहा सचिन का दिल बहुत ज़्यादा बड़ा है। अब यहाँ पे बात आती है neha ashish tiwari का कि वीडियो किसने वायरल कर दिया था, फ़ोटो किसने वायरल। तो मैंने एक वीडियो में भी बोला था कि मुझे ऐसा लग रहा था कि पंडित जी नेहा जी का पिक्चर निकाल रहे थे, हो सकता है। तो मुझे कमेंट आया कि हाँ दीदी मैंने भी नोटिस किया था कि हो सकता है पंडित जी ने ही वायरल किया हो, हो सकता है, मैं ऐसा नहीं बोल रही हूँ हंड्रेड परसेंट। और नेहा ने किसी भी यूट्यूबरों को देखो नहीं बुलाया, वो उनका पर्सनल है और आप लोग जान गए होंगे क्यों नहीं बुलाया होगा, बस झगड़े वजह कंट्रोवर्सी के लिए। और नेहा का सबसे अच्छा बॉन्डिंग है, सबका अपना अपना देखो फैमिली के ऊपर रहता है, क्योंकि फैमिली वालों को पसंद नहीं है कि ये सब रोज़ पंचायत मचे घर में किसी भी बात को लेके, क्योंकि नेहा को ये सब ज़्यादा पसंद ही नहीं है, मुझे लगता है पसंद ही नहीं। और ने यहाँ जो उनके हस्बैंड होने वाले हैं ना, उनके हस्बैंड के बारे में देखो हंड्रेड परसेंट पहले ही बोल दी थी कि उनके जो होने वाले हस्बैंड है sumit mahal, मैं पहले नाम तो नहीं जानती थी लेकिन मैं एक अंदाज़ा बोली थी यस से उनके होने वाले हस्बैंड है। तो रियलिटी देखो वही हुआ कि उनके जो होने वाले हस्बैंड हैं यस नाम वाले निकले और sumit mahal निकले। उनकी अभी ये फर्स्ट मैरिज है और मैं तो चाहती हूँ कि भाई अच्छी अच्छी सबकी लाइफ हो, sachin manisha भी अपनी ज़िंदगी में खुश रहे। और मनीषा देखो ना किसी को टारगेट नहीं करती, क्योंकि जैसे जिस हिसाब से प्रिंस मनीषा को टारगेट करता था, मनीषा भी चाह के पहुंच के बोलती कि देखो हम घर के आके जिम्मेदारी उठा लिए, ये कर लिए वो कर लिए, लेकिन मनीषा का ऐसा नेचर नहीं है। बस सबको ये था कि सचिन ज़रूर जाएंगे इस neha ashish tiwari की engagement में, जो नहीं जाए। और मनीषा भी काफ़ी उदास थी, मतलब सभी उदास थे और उनकी मम्मी भी समझ गई थी कि मेरा बेटा क्यों रो रहा है। तो चलिए मैं बोलूँगी सचिन को इसलिए कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, भगवान जो जिससे करवाते हैं वो इंसान नहीं करता है, भगवान करवाते हैं वही इंसान करता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब।